रूस और यूक्रेन के बीच का युद्ध जितना पुराना हो रहा है उतना ही खतरनाक रूप लेता जा रहा है। दोनों ही देशों की ओर से एक दूसरे पर बम, रॉकेट्स, मिसाइलों की बौछार जारी है। एक और रूसी सेना ने ukraine पर जबरदस्त दबाव बनाया हुआ है। जैसे जैसे रूसी हमले बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे ukraine अपने एक एक इलाकों पर से पीछे हटता जा रहा है। तो वहीं ukraine भी पश्चिमी मदद के पहुंचते ही रूस पर अटैकिंग मोड में आ गया है। पिछले दिनों रूस की ओर से ukraine के कई इलाकों पर कब्जा जमाने के बाद से ukraine बैकफुट पर आ गया था। ऐसी आशंका थी कि रूस के कड़े तेवरों के सामने ukraine जल्द ही घुटने टेक देगा, मगर यूक्रेनी सेना ने भी हार ना मानते हुए रूसी सेना पर भीषण पलटवार किया है। दोनों ही खेमों के इरादों को देखने से साफ जाहिर है कि फिलहाल युद्ध का अंत काफी दूर है। इस बीच ukraine के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने अपने पुराने फैसलों को दोहराते हुए एक बार फिर चौंकाने वाला फैसला ले डाला है। युद्ध से जूझ रहे ukraine के पूर्वी इलाके में सेना का नेतृत्व कर रहे एक हाई रैंक मिलिट्री अफसर को जेलेंस्की ने फायर कर दिया है। जेलेंस्की के अचानक से लिए गए इस कदम से सब हैरान हैं। बताया जा रहा है कि इस फैसले से सैन्य यूनिट को एक बड़ा धक्का पहुंचा है। दावा किया जा रहा है कि अफसर पर रूसी हमले के दौरान सत्ता का गलत इस्तेमाल करने का आरोप लगा है। हालांकि जेलेंस्की का ये चौंकाने वाला कदम ऐसे समय पर आया है जब ukraine ने युद्ध के लगभग ढाई साल बाद भी कई महीनों तक पूर्वी इलाके में रूसी सेना को रोकने के लिए संघर्ष किया है। जेलेंस्की ने बताया कि ukraine के आर्म फोर्स के जॉइंट यूनिट के commander lieutenant general Yuri Sodol की जगह ब्रिगेडियर जनरल एंड्री गंतोव को चुनने का फैसला किया है। हालांकि जेलेंस्की ने वरिष्ठ कमांडर की बर्खास्तगी के कारणों के बारे में ज्यादा जानकारी साझा नहीं की है, मगर बताया जा रहा है कि यूक्रेनी राष्ट्रपति का ये फैसला एजोव ब्रिगेड के एक कमांडर की आलोचना के बाद सामने आया है, जिसमें एजोव कमांडर बोगडान क्रोटेविच ने एक दिन पहले स्टेट ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन में शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें सोडोल की जांच की मांग की गई थी। दावा किया जाता है कि क्रोटेविच ने सोडोल पर कई आरोप लगाए थे, साथ ही मोर्चे पर यूक्रेनी सैनिकों की मौत के लिए उन्हें दोषी ठहराया था। ukraine के पूर्वी छोर पर पकड़ कमजोर होने के पीछे भी सोडोल की भूमिका पर सवाल उठाए थे। कहा तो यह भी गया कि रूस से पराजित और परास्त ukraine कई महीनों से बैकफुट पर है। रूसी सेना लगभग हर हफ्ते पूर्वी इलाके में नए गांवों पर दावा कर रही है, लेकिन कोई बड़ी सफलता हासिल नहीं कर पाई है। बताया जाता है कि सोडोल इस साल ग्यारह फरवरी से संयुक्त बलों के कमांडर हैं। उन्होंने दो हज़ार तेईस में दोनेत्स्क ऑपरेशनल कमांड को भी लीड किया था।
सोडोल की जगह लेने वाले हानातोव ने पहले दो हज़ार बाईस से साउथ ऑपरेशनल कमांड के डिप्टी कमांडर के रूप में काम किया था। यूक्रेनी राष्ट्रपति की घोषणा के बाद क्रोटोविच ने लिखा कि हानाटोव एक बहुत अच्छे अधिकारी हैं, मुझे उम्मीद है कि सामने की खबर बेहतर होगी। बहरहाल मुश्किल दौर से गुजर रहे ukraine को बाहर के साथ साथ अंदरूनी जंग में भी जीत हासिल करनी होगी, नहीं तो आने वाले दिन बेहद मुश्किल भरे रह सकते हैं।